आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को Google Image का, जो Google Image से traffic आता है उसका एक पोटेंशियल का एक case study छोटा सा दिखाने वाला हूं, ताकि आप समझ पाएंगे कि Google Image traffic का कितना बड़ा सोर्स है और Google Image से आप कितना ज्यादा traffic लेके आ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं become blogger और मैं हूं सच्चिदानंद सिंह। दोस्तों आज का जो वीडियो है आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट और काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज मैं एक काइंड ऑफ case study लेकर आया हूं जिसके थ्रू आपको इजीली पता लग जाएगा, जिसके प्रूफ को देखने के बाद आप इजीली जान पाएंगे कि Google Image में कितना पोटेंशियल है, क्या Google Image के थ्रू बहुत ज्यादा traffic लिया जा सकता है या traffic बिल्कुल भी नहीं आती है। तो इन सभी चीजों के ऊपर बात करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके इन कई चीजों पर फोकस करते हैं कि कैसे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर Google Image से किन टॉपिक्स पे traffic आ सकता है। तो वैसे तो आप जो ब्लॉगिंग करते हैं, आप जो blog लिखते हैं, उस पे कई सारी कैटेगरीज डिफाइंड होती है। जैसे कि आप कोई इंफॉर्मेटिव blog लिख रहे हैं, लेकिन ऐसे ब्लॉग्स भी होते हैं जो मीडिया रिच होते हैं। मीडिया रिच मेरा कहने का मतलब है कि जैसे कि पिछले ही वीडियो में मैंने एग्जांपल दिए थे कुछ ऐसे ब्लॉग्स की जो कि फैशन, लाइफस्टाइल, इन सभी चीजों पे डिपेंडेंट थे, मतलब उन सभी टॉपिक्स के इर्द गिर्द थे। तो ऐसे टॉपिक्स पे क्या होते हैं कि इमेजेस का ज्यादा से ज्यादा रोल होता है पोस्ट में, या फिर कुछ ऐसा ही आप बना रहे हैं blog जिसमें ज्यादा से ज्यादा इमेज यूज होता है। फेस्टिवल्स के ऊपर अगर आप blog बना रहे हैं या फिर कोई ऐसा चार्ट है, कोई ऐसा ग्राफ है जिसको इमेज के फॉर्म में दिखाया जाता है, तो उन सभी blog पे Google Image से बहुत ज्यादा traffic आ सकता है। बाकी आपकी कोई इंफॉर्मेटिव कंटेंट भी है और Google Image में अगर वो रैंक कर गई है तो काफी ज्यादा आप traffic वहां से खींच सकते हैं। तो पहली तो बात यही होगा कि अगर आपका blog कोई इमेज बेस्ड साइट है, अगर आप कोट्स एंड कुछ भी शेयर करते हैं, अगर आप फैशन की चीजों पे काम करते हैं, अगर आप कुछ डिजाइनिंग वाले पार्ट्स पे काम करते हैं, डिजाइनिंग पोर्शन पे अगर आप कुछ काम करते हैं, तो इन टॉपिक्स पे काफी ज्यादा traffic आने वाला है Google Image से। अब बात कर लेते हैं कि आखिर कितना traffic आ सकता है। तो उसके लिए मैं आपको एक बार अपने ही एक blog का एक छोटा सा आपको लाइव एग्जांपल दिखाता हूं गूगल सर्च कंसोल का, जहां से आप इजीली देख पाएंगे कि पिछले 12 महीने में इस blog पे कितना traffic आया है और क्या पोटेंशियल हो सकती थी अगर इस blog पे सही से काम किया जाता। वैसे तो एक blog फेलियर है, एक मतलब उतना अच्छा blog नहीं है जितना होना चाहिए था, लेकिन फिर भी मैं आपको उसका एक एग्जाम्पल जरूर दूंगा। अब blog कौन सा है ये तो मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन जैसा कि आपको दिख रहा है Google Image यहाँ पे लगा हुआ है और traffic जो है पिछले 12 महीने का मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। अब पिछले 12 महीने में अगर आप देखें तो यहाँ पे 24,900 मतलब लगभग 25,000 traffic आया है, लेकिन इंप्रेशंस की बात करें तो इंप्रेशंस जो है 32 मिलियन है। अब 32 मिलियन का मतलब होता है कि 12 महीने में 32 मिलियन मतलब हर महीने 3-3 मिलियन का जो है इंप्रेशन आया है। मतलब कि गूगल में कुछ भी इमेज जब सर्च हुआ है तो वहां पे 32 मिलियन बार यह साइट देखी गई है, इस साइट का कोई भी इमेज देखा गया है। अब भले ही उससे traffic नहीं आया हो, लेकिन इसको देख के आप बिल्कुल आइडिया लगा सकते हैं कि पोटेंशियल कितना है। अब मैं थोड़ा सा इंफॉर्मेशन इस blog के बारे में दे देता हूँ। वैसे तो इस blog पे ज्यादा पोस्ट्स नहीं है, मतलब 20 से 25 ही पोस्ट्स है, लेकिन जो भी पोस्ट्स है उनमें बहुत ज्यादा इमेज कंटेंट है, बहुत ज्यादा मीडिया रीच है, blog है। अब ऐसे में आप भी देख सकते हैं कि जो traffic है Google image से वो काफी ज्यादा आ सकता था अगर इस blog के इमेजेस को अच्छे ढंग से ऑप्टिमाइज किया जाता, अच्छे ढंग से इस पे काम किया जाता है Google image के लिए, तो काफी अच्छा traffic लेके आ सकता था। पोटेंशियल काफी ज्यादा है, कम पोस्ट में इतने ज्यादा इंप्रेशंस, मतलब कि you can't believe कितना आप traffic लेके आ सकते हैं। तो आपको भी मैं सलाह दूंगा कि जब भी आप कोई इमेज बेस्ड साइट पे काम करें तो उसके इमेजेस को बढ़िया ढंग से ऑप्टिमाइज करें। अब क्या क्या ऑप्टिमाइज करना बहुत जरूरी है, इसके ऊपर भी मैं बात कर लेता हूँ। पहली जो चीज है वो है आपको साइज के ऊपर फोकस करना है। ध्यान रहे कि गूगल में आप जो blog अपना डाल रहे हैं, आपकी blog पे जो इमेजेस वगैरह डल रही है वो कंप्रेस्ड फॉर्म में हो, मतलब कि बहुत ज्यादा हेवी ना हो, ताकि इजिली वो इंडेक्सेबल हो, इजिली लोग उसको स्लो स्पीड इंटरनेट पे भी देख पाए। तो उसका साइज जो है कम होना चाहिए, बट उसकी रिजोल्यूशन जो है वो थोड़ी सी बड़ी भी हो तो चलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसके बहुत सारी चीजों पे काम करना है। गूगल में जब भी आप इमेज अपलोड करते हैं अपने blog के माध्यम से तो आपको दिखता होगा टाइटल, डिस्क्रिप्शन और सबसे मेन थिंग है ऑल टेक्स्ट। ऑल टेक्स्ट डालना बहुत जरूरी है किसी भी इमेज के लिए। तो अगर आप अपने इमेज का ऑल टेक्स्ट सही ढंग से डालते हैं, आपका इमेज क्या है इसको अगर रिटर्न फॉर्म में कहा जाए वही होता है ऑल टेक्स्ट। अब ऑल टेक्स्ट के थ्रू गूगल भी इजीली पता लगा पाता है कि यह इमेज है क्या। हालांकि गूगल के पास अब बहुत ऐसी तकनीकें आ गई हैं जिसके थ्रू इमेज को पढ़ पाता है, लेकिन फिर भी ऑल टेक्स्ट एक बहुत अच्छा तरीका है गूगल को अपने इमेज के बारे में बताने का। अब मैं आपको एक कीवर्ड का लिस्ट दिखा देता हूं कि किन किन कीवर्ड से यहाँ पे इंप्रेशन जनरेट हुए हैं, किन किन कीवर्ड पे ज्यादा इंप्रेशन है। तो आप देख सकते हैं सिंपल मेहंदी डिजाइन पे बहुत ज्यादा इंप्रेशन है, फिर latest blouse design, blouse design, mehndi design, blouse design, मतलब इन्हीं दो कीवर्ड्स के ऊपर इतना traffic आ गया है। तो आप सोचिए फैशन लाइफस्टाइल में कितना traffic भरा पड़ा है। तो आप भी कुछ इसी तरह का अगर साइट स्टार्ट करते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बहुत कुछ इसके ऊपर बताया है, तो I hope कि आपका जो traffic है, आपका जो blog है, एक अच्छा रेपुटेड नाम होगा blog की लिस्ट में। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो थम्स अप कीजिए। बाकी चैनल पे तो आ ही रहे हैं, आप लोग वीडियोस देख रहे हैं तो लाइक करके ही जाइए। साथ ही आप हमारे अगले वीडियोस का भी वेट कीजिए, उसके लिए आपको चैनल को करना होगा सब्सक्राइब। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।